नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि अपने ब्रांड की प्रतिष्ठा कैसे बनाई जाए। एक मजबूत ब्रांड प्रतिष्ठा न केवल आपके उत्पादों या सेवाओं की बिक्री में सहायता करती है, बल्कि आपकी कंपनी की साख और विश्वसनीयता को भी बढ़ाती है। आज हम इस प्रक्रिया के कुछ मुख्य चरणों को देखेंगे और साथ ही साथ कुछ प्रासंगिक उदाहरणों के माध्यम से समझेंगे कि यह कैसे किया जा सकता है। ब्रांड की प्रतिष्ठा बनाने का पहला कदम है ब्रांड विजन को स्पष्ट करना। आपको समझना होगा कि आपका ब्रांड क्या खड़ा है, आपकी मुख्य वैल्यू क्या है। उदाहरण के लिए, अगर आपका ब्रांड पर्यावरण के अनुकूल उत्पाद बनाता है तो आपकी वैल्यू हो सकती है सस्टेनेबिलिटी और नवीनता। ये वैल्यूज आपके ब्रांड के सभी पहलुओं में झलकनी चाहिए, चाहे वो उत्पाद हो, मार्केटिंग हो या कस्टमर सर्विस। आपके उत्पाद या सेवाएं आपके ब्रांड के दूत हैं। उच्च गुणवत्ता के उत्पाद न सिर्फ ग्राहक संतुष्टि बढ़ाते हैं, बल्कि आपके ब्रांड की साख भी स्थापित करते हैं। जैसे, अगर आप इलेक्ट्रॉनिक्स के क्षेत्र में हैं, तो आपके उत्पादों को विश्वसनीय और दीर्घकालिक होना चाहिए। अपने उत्पाद की गुणवत्ता में कभी समझौता न करें, क्योंकि यह आपके ब्रांड की छवि को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकता है। एक प्रभावी marketing strategy विकसित करना जो आपके brand values को प्रतिबिंबित करती है, ब्रांड प्रतिष्ठा के निर्माण में महत्वपूर्ण है। सामग्री मार्केटिंग, सोशल मीडिया विज्ञापन और प्रभावशाली मार्केटिंग जैसे तरीकों का उपयोग करके आप अपने टारगेट ऑडियंस तक पहुंच सकते हैं और उन्हें अपने ब्रांड से जोड़ सकते हैं। जैसे कि अगर आपका ब्रांड युवा और ट्रेंडी है, तो इंस्टाग्राम और टिकटॉक पर विज्ञापन आपके लिए बेहतर हो सकते हैं। उत्कृष्ट ग्राहक सेवा न केवल ग्राहक संतुष्टि में योगदान देती है, बल्कि यह आपके ब्रांड की प्रतिष्ठा को भी बढ़ाती है। शिकायतों और प्रश्नों का जल्दी और प्रभावी ढंग से निपटान करने से आपके ब्रांड के प्रति विश्वास बढ़ता है। उदाहरण के लिए, अमेज़न अपनी ग्राहक सेवा के लिए प्रसिद्ध है, जो कि उसके ब्रांड वैल्यू को मजबूती प्रदान करता है। इसलिए अपने ग्राहक सेवा केंद्र को हमेशा तैयार और प्रतिक्रियाशील रखें। एक जिम्मेदार ब्रांड के रूप में आपकी पहचान स्थापित करने के लिए सामाजिक उत्तरदायित्व महत्वपूर्ण है। इसमें चैरिटी के काम, पर्यावरण संरक्षण और समाज के हित में कार्य करना शामिल है। उदाहरण के लिए, पतंजलि अपने उत्पादों के नैतिक और स्वास्थ्य केंद्रित ब्रांड के रूप में खुद को पेश करता है, जो उसके ब्रांड की प्रतिष्ठा को बढ़ाता है। सामाजिक उत्तरदायित्व आपके ब्रांड के प्रति लोगों के विश्वास को मजबूत करता है। ऑनलाइन रिव्यूज़ और रेटिंग्स ब्रांड की प्रतिष्ठा को काफ़ी प्रभावित करते हैं। अपनी ऑनलाइन प्रतिष्ठा का प्रबंधन करने के लिए रेगुलरली गूगल, फेसबुक और येल्प जैसी साइट्स पर अपने ब्रांड की समीक्षा चेक करें। नेगेटिव फीडबैक का सकारात्मक और प्रोफेशनल तरीके से जवाब देना आपके ब्रांड की प्रतिष्ठा को सुधारने में मदद करता है। जैसे कि ज़ोमैटो अपने कस्टमर्स की शिकायतों का जवाब देकर अपनी प्रतिष्ठा सुधारता है। को समय समय पर मूल्यांकन करना ज़रूरी है। यह सुनिश्चित करता है कि ब्रांड अपने values के प्रति सच्चा है और मार्केट में उसकी सही स्थिति है। बाजार के रुझानों के अनुसार अपने ब्रांड की स्ट्रेटेजी को एडजस्ट करना और ग्राहकों की प्रतिक्रियाओं के अनुसार उत्पादों में सुधार करना आपके ब्रांड की लंबी अवधि की प्रतिष्ठा के लिए महत्वपूर्ण है।
ब्रांड की पारदर्शिता, विशेषकर संकट के समय, ग्राहकों के साथ विश्वास का निर्माण करती है। समस्याओं को स्वीकार करना और उनके समाधान के लिए कार्य करना आपके ब्रांड की प्रतिष्ठा को बढ़ाता है। उदाहरण के लिए, जब एप्पल ने अपने आईफोन्स की बैटरी समस्या को स्वीकार किया और मुफ्त बैटरी रिप्लेसमेंट की पेशकश की, तो इससे उनके ग्राहकों के साथ विश्वास कायम हुआ। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आज के वीडियो से आपको अपने ब्रांड की प्रतिष्ठा कैसे बनाई जाए, इसकी गहराई से समझ में आई होगी। हमने देखा कि कैसे विजन क्लैरिटी, गुणवत्ता, मार्केटिंग, ग्राहक सेवा और सामाजिक उत्तरदायित्व जैसे पहलुओं पर ध्यान देना जरूरी है। इन सभी का उचित प्रबंधन और मूल्यांकन करके आप अपने ब्रांड की प्रतिष्ठा को मजबूत कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो उपयोगी लगा तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करें।